थप्पड़बाज नरेश मीणा के कांड ने राजस्थान के टोंक जिले में हलचल मचा दी है। उसकी गिरफ्तारी के बाद से जिले की देवली उनियारा विधानसभा क्षेत्र और समरावता गांव में तनाव का माहौल है। उसके समर्थक चक्काजान और आगजनी कर रहे हैं। इससे पहले बुधवार रात को भी ऐसे ही हालत बने थे। उन्होंने एक सौ से ज्यादा कार, बाइक और जीपों में आग लगा दी थी। घटना से गांव वालों में डर का माहौल है। उनका कहना है कि पुलिस वालों ने उनके परिवार के युवाओं को हिरासत में ले लिया है, जबकि हमारा कोई कसूर नहीं है। यह सब हुआ देवली उनियारा विधानसभा के प्रत्याशी नरेश मीणा के कारण, जिसने sdm amit chaudhary को थप्पड़ मार दिया। नरेश मीणा का आरोप था कि अधिकारी जबरन मतदान करवा रहे हैं। आपको बता दें कि थप्पड़बाज नरेश मीणा पर पहले से ही तेईस मुकदमे दर्ज हैं। आगजनी तोड़फोड़ के बाद पुलिस ने पुराने केस खोले तो इतने मुकदमे का पता चला, जिसमें पांच में कार्रवाई शेष है। इन मुकदमों में गुरुवार को दर्ज मामलों को नहीं जोड़ा गया है। पुलिस ने इस बात की जानकारी दी है। एसडीएम को थप्पड़ मारने वाले नरेश मीणा को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। टोंक के पुलिस अधीक्षक भारी पुलिस फोर्स के साथ नरेश मीणा को गिरफ्तार करने उसी गांव में पहुंचे थे, जहां मीणा अपने समर्थकों के साथ धरने पर बैठे थे। लेकिन इस दौरान नरेश मीणा सरेंडर करने से मना करते रहे थे। वो कह रहे थे कि जब तक उनकी शर्त नहीं मानी जाती तब तक वो सरेंडर नहीं करेंगे। पुलिस ने मीडिया के सामने ही नरेश मीणा को गिरफ्तार कर लिया। नरेश मीणा की गिरफ्तारी से गुस्साए समर्थकों ने सवाई माधोपुर के पास अलीगढ़ में जाम लगा दिया, जहां कैबिनेट मंत्री किरोड़ीलाल मीणा मौके पर पहुंचे और उनसे बातचीत की। नरेश मीणा ने एसडीएम पर आरोप लगाते हुए कहा था कि गांव के लोग वोटिंग का बहिष्कार कर रहे थे, लेकिन एसडीएम भाजपा कैंडिडेट को जिताने के लिए वहां फर्जी वोटिंग करा रहे थे। इतना ही नहीं, एसडीएम ने आंगनवाड़ी कार्यकर्ता, उसके पति और एक टीचर को धमकाया कि अगर वोट नहीं डाला तो उनकी सरकारी नौकरी चली जाएगी। मीणा ने कहा कि एसडीएम को थप्पड़ मारने के बाद मैंने मांग की थी कि कलेक्टर यहां आए, लेकिन कलेक्टर नहीं आई। वो हाथों में मेहंदी लगाकर बैठी थी। इसी मांग को लेकर मैं धरने पर बैठा था। मेरे लिए खाना और गद्दा आ रहे थे, उन्हें भी पुलिस ने नहीं आने दिया और फिर मेरे समर्थकों पर लाठीचार्ज किया गया। मुझ पर मिर्ची बम से हमला किया, जिसमें मैं बेहोश हो गया और फिर मेरे साथी मुझे लेकर पांच किलोमीटर दूर किसी घर में छिपा दिया। मैंने कहा कि एसपी यहां आएं और मेरी गिरफ्तारी करें।
लेकिन एसडीएम के खिलाफ कार्रवाई की जाए। आपको बता दें कि नरेश मीणा देवली उनियारा विधानसभा का निर्दलीय प्रत्याशी है और कांग्रेस का बागी नेता है। वह मूल रूप से बारां जिले के नया गांव का रहने वाला है। नरेश मीणा का पूरा परिवार राजनीति से जुड़ा हुआ है। उसके पिता कल्याण सिंह मीणा 30 साल तक अपने गांव के सरपंच रहे। अभी उसकी मां सरपंच है। नरेश की पत्नी सुनीता जिला परिषद सदस्य हैं और छोटे भाई की पत्नी पंचायत समिति सदस्य है। छात्र जीवन में नरेश राजस्थान विश्वविद्यालय का महासचिव रह चुका है। नरेश मीणा कांग्रेस नेता सचिन पायलट के समर्थक हैं और वह उनके जैसा ही बनने चाहते हैं। वो पायलट को अपना बड़ा भाई मानते हैं। नरेश मीणा कांग्रेस के पुराने कार्यकर्ता रहे हैं, लेकिन टिकट नहीं मिलने पर वे पार्टी से कई बार बगावत भी कर चुके हैं। इस बार भी वो कांग्रेस से बगावत कर ही चुनाव मैदान में उतरे हैं।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। आठ मिलियन प्लस सब्सक्राइबर आपके इस भरोसे के लिए बहुत धन्यवाद।